नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, हम लोग बात करने वाले हैं RRB NTPC में 75 प्लस स्कोर कैसे लाएं। जी हां दोस्तों, 75 प्लस स्कोर इतने कम समय में कैसे किया जाता है, तो उसके लिए भी ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। किस टॉपिक को आपको पढ़ना है कि 75 प्लस स्कोर आप प्राप्त कर सकते हैं और किस टॉपिक से कितना प्रश्न पूछा जाता है, अगर इस चैप्टर को आप पढ़ते हैं तो निश्चित ही आप 75 प्लस स्कोर कर पाएंगे। आप 20 से 75 कर सकते हैं इन चैप्टर को अगर पढ़ सकते हैं। तो जिन लोगों ने अभी भी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया है, अगर वो लोग भी तैयारी करते हैं तो अभी से 75 प्लस ले आ सकते हैं। अगर इन चैप्टरों को मोर रिवीजन करते हैं, यानी मल्टीपल टाइम रिवीजन कर लेते हैं, तो 75 प्लस ले आ सकते हैं। फ्रेंड, जो है पेपर का लेवल जो होता है लगभग 45% जो होता है लगभग सभी लोग पेपर कर लेते हैं, इतना तो सभी लोग कर लेते हैं 45%। जो बचता है आपका 55%, इसी से आपका जो है वो बनता है मार्क्स कि कौन जो है क्वालिफाई इस एग्ज़ाम को कर पाएगा या नहीं। तो उसी के रिकॉर्डिंग जो है ये वीडियो है। तो फ्रेंड, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि Examstore लगातार आपके लिए latest update और प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कराता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट। तो फ्रेंड, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं आपके एग्ज़ाम के बारे में। तो आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है 90 मिनट में, यानी डेढ़ घंटे का एग्ज़ाम होगा आपका, एक घंटा तीस मिनट का, जिसमें आपको 1/3 जो है निगेटिव मार्किंग भी मिलेगी। प्रत्येक गलत क्वेश्चन के लिए आपको 1/3 निगेटिव मार्किंग मिलेगी। और आपको मैं बात कर लेता हूँ किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अर्थमेटिक एबिलिटी से 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के रहेंगे, रीजनिंग से 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स के, और जनरल अवेयरनेस के जो 40 क्वेश्चन रहेंगे 40 मार्क्स के रहने वाले हैं। तो टोटल जो है आपके 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के रहने वाले हैं, जिसमें टाइम है आपके पास 90 मिनट। तो फ्रेंड, हम लोग बात कर लेते हैं कि आप लोग को किस टॉपिक से कितना जो है पढ़ना पड़ेगा। तो आप लोग सिंप्लीफिकेशन में देख सकते हैं, इन चैप्टर से आता है बोर्ड मास फ्रैक्शन अप्रॉक्सीमेट, यानी इंटरेस्ट से इतना आता है। ओके फ्रेंड, तो इस तरीके से जो आपसे पूछा जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं एस आई सी आई, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, 2 आते हैं लगभग। और इसका डिफ़िकल्टी लेवल कैसा रहता है, तो मॉडरेट रहता है। ठीक है फ्रेंड, एस आई सी आई से 2 क्वेश्चन लगभग पूछे जाते हैं और इसका डिफ़िकल्टी लेवल कैसा रहता है, तो मॉडरेट रहता है। वहीं मेंसुरेशन की बात करते हैं, क्षेत्रमिति की, इससे भी 2 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसका बिल्कुल डिफ़िकल्ट नहीं होता है, ईजी होता है, इसको फार्मूला बेस होता है, इसको आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। रेशियो प्रोपोर्शन की बात करते हैं, ये भी बहुत ही सिंपल इससे पूछे जाते हैं। तो 3 क्वेश्चन आप लोग इसका भी पूछ सकते हैं, इजी आता है, इसका पेपर का लेवल जो पूछने का पैटर्न लगता है लगभग इजी रहता है। तो 3 क्वेश्चन आप लोग इसके भी सॉल्व कर सकते हैं।
हाइट एंड डिस्टेंस की बात करते हैं, ये दो क्वेश्चन आते हैं, इसमें इजी टू मॉडरेट यानी इजी भी रह सकता है या थोड़ा सा कठिन भी हो सकता है, तो इसके भी लगभग आप लोग दो क्वेश्चन कर सकते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस के तीन क्वेश्चन आते हैं जो बिल्कुल इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो आप लोग कर सकते हो। ज्योमेट्री, इससे दो क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि इजी टू मॉडरेट रहेगा। कैसा रहेगा? इजी टू मॉडरेट, या तो आसान भी हो सकता है या कठिन भी हो सकता है। नंबर सिस्टम से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाएगा नंबर सिस्टम, क्योंकि इससे चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि सबसे आसान चैप्टर होता है, इजी टू मॉडरेट इसमें दे रहा है। सिंप्लीफिकेशन के बात करें तो तीन क्वेश्चन पूछता है, इजी रहता है इससे। और टाइम एंड वर्क से दो क्वेश्चन आते हैं जो इजी टू मॉडरेट रहेंगे। वहीं स्टैटिक्स की बात करें तो एक क्वेश्चन इजी रहता है। टाइम स्पीड डिस्टेंस से दो क्वेश्चन इजी रहता है। तो जो जो इजी वाले हैं अगर आप इससे भी एक क्वेश्चन कर लेते हो तो काफ़ी अच्छा कर पाओगे। एवरेज से एक आएगा और डीआई से लगभग तीन क्वेश्चन आते हैं, ये इजी टू मॉडरेट ये भी रहता है। तो फ्रेंड टोटल थर्टी क्वेश्चन है, जिसमें से अगर आप लगभग पंद्रह क्वेश्चन भी कर लेते हो मैथ में तो बहुत ही अच्छा स्कोर रहेगा। अगर कम बेस के हो, अगर मैथ बिल्कुल नहीं आती है, अगर पंद्रह प्लस सही करते हो तभी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपका रहेगा मैथ में। फिर रीजनिंग की बात कर लेते हैं, तो ये टॉपिक आपको रीजनिंग में दिया हुआ है, इस इस चैप्टर से आते हैं, किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ फ्रेंड। कोडिंग डिकोडिंग सबसे सिंपल होता है, इसमें से चार क्वेश्चन आ रहे हैं, ईजी रहेंगे बिल्कुल भी आप लोग इसको। तो फ्रेंड कोडिंग डिकोडिंग से कितने आ रहे थे? चार क्वेश्चन आ रहे थे, जो लेवल कैसा था, इजी था। सेंटेंस अरेंजमेंट से एक क्वेश्चन आएगा, ये इजी टू मॉडरेट रहेगा। वहीं वेन डायग्राम से तीन क्वेश्चन मॉडरेट रहेगा, इसमें थोड़ी सी आपको दिक्कत हो सकती है। पजल की बात करें तो ये इसमें तीन क्वेश्चन बिल्कुल इजी आता है। ब्लड रिलेशन चार क्वेश्चन आता है, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, ये सिंपल हो जाएगा आपके लिए। सेंटेंस एजम्पशन से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, सेंटेंस कंक्लूजन से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, स्लॉक से लगभग तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, एनोलॉजी से तीन क्वेश्चन आ रहे हैं। तो फ्रेंड इस सेक्शन से आप लोग देख सकते हैं, इससे भी लगभग आप लोग सारे कर सकते हैं। रीजनिंग में लगभग आप लोग तीस क्वेश्चन में से अगर कम अटेम्प्ट करते हो ज़्यादा से ज़्यादा तो लगभग पच्चीस प्लस तो करोगे ही करोगे, क्योंकि रीजनिंग जो होती है बिल्कुल अगर आपने नहीं पढ़ा होगा इंटरेस्ट अगर आपने अभी से भी शुरुआत कर दिया तो इसमें पच्चीस प्लस बहुत सारे लोग इसमें तीस में तीस भी आपके सामने करके आएंगे। जी हाँ, रीजनिंग बहुत अच्छी होती है, लोगों की रीजनिंग काफ़ी अच्छा स्कोर दिलाती है। ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस प्लस सारे स्टूडेंट कर पाएंगे रीजनिंग में। तो फ्रेंड बात करते हैं अब हम लोग जनरल अवेयरनेस की, जिसमें हिस्ट्री से सात क्वेश्चन पूछा जाता है, जो लेवल रहता है मॉडरेट। ज्योग्राफी से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, बिल्कुल इजी। पॉलिटी से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये भी इजी रहते हैं लगभग। स्टैटिक्स ये दो क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं जो मॉडरेट रहता है। वहीं बायोलॉजी से जो है आपकी सात क्वेश्चन आते हैं इजी टू मॉडरेट, तो बायोलॉजी को आप लोग और हिस्ट्री को पकड़िए, इसमें से लगभग ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। पॉलिटी से दो क्वेश्चन आ रहा है, ज्योग्राफी से एक आ रहा है।
केमिस्ट्री से दो, बिल्कुल ईजी आएगा ये भी। और इसमें आपको फिजिक्स की बात करते हैं तो फिजिक्स से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, चार क्वेश्चन आ रहे हैं। कंप्यूटर से चार और current affairs से ग्यारह क्वेश्चन आएंगे। टोटल आपके फोर्टी क्वेश्चन इसमें से आते हैं, फोर्टी क्वेश्चन इसमें से आते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड इसमें आप लोग देख सकते हैं कितने किस सेक्शन से कितने कितने क्वेश्चन पूछे थे। लगभग मैंने सब कुछ आपको इसमें बता दिया है कि बायोलॉजी से सात क्वेश्चन, केमिस्ट्री से दो क्वेश्चन, फिजिक्स से चार क्वेश्चन। इसमें अगर चालीस में से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तीस से पैंतीस के बीच में भी रहते हो तो आपका काफ़ी अच्छा स्कोर हो जाएगा। अगर तीस के बीच में रहोगे तो सत्तर हो जाएगा और पैंतीस के बीच में रहोगे तो आपका पचहत्तर हो जाएगा फ्रेंड। तो जैसा कि एक दो ऊपर नीचे हो सकता है, क्या आप पता आप लोग जो है रीजनिंग में पूरा तीस में तीस भी मार सकते हो और जो जी के जी एस में आपका घट भी सकता है। मान लीजिए मैंने तीस लिया है तो इसके जगह पर अट्ठाईस भी हो सकता है। मैथ में जो मैंने पंद्रह लिया वो अट्ठारह भी हो सकता है, बीस भी हो सकता है, क्योंकि उसमें तीस है तो मैंने सिर्फ पंद्रह लिया था। आप लोग उसमें बढ़ा भी सकते हो, अट्ठारह भी हो सकता है, बीस भी हो सकता है। तो टोटल ये रहा जो मैंने आपके साथ बताया पचहत्तर प्लस कैसे आप लोग कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें। फिर मैं आपको सी बी टी टू के भी बारे में बताऊंगा कि कैसे आप लोग इसमें स्कोर कर सकते हैं, कितने क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।